Hello everyone, welcome back. मैं हूं अभिजीत, आपका दोस्त और इस चैनल का होस्ट। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में Unboxing एंड रिव्यू करने वाला हूं डेल की एक wireless keyboard mouse combo की। तो इससे पहले भी मैंने बहुत सारे wireless keyboard mouse combo का Unboxing किया है। अगर अभी तक आपने उन सारे वीडियो को नहीं देखा है तो पहले इस वीडियो को देख लो, और इस वीडियो को देखने के बाद इस वीडियो की एंड स्क्रीन पे आपको वो सारे वीडियो के लिंक या वो सारे वीडियो मिल जाएगा, तो उसके बाद उन सारे वीडियो को देख लेना। तो गाइस चलिए फटाफट वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर दो, उसके साथ साथ बेल आइकन पर भी क्लिक कर देना। So let's start the video after a short intro.
तो दोस्तों ये रहा डेल की wireless keyboard एंड माउस की बॉक्स, और इसे मैंने परचेस किया है अमेजन डॉट इन से। और इसका जो best buy Link है वो आपको नीचे वीडियो डिस्क्रिप्शन में, उसके साथ साथ नीचे कमेंट सेक्शन पे भी मिल जाएगा। तो चलिए सबसे पहले इसका जो स्पेसिफिकेशन है वो जान लेते हैं। अगर आपको स्पेसिफिकेशन में कोई इंटरेस्ट नहीं है तो आप वीडियो को स्किप करके डायरेक्ट Unboxing पार्ट में जा सकते हैं। तो गाइस डेल की इस wireless keyboard mouse combo की जो मॉडल नंबर है वो है km117, और इस कॉम्बो के अंदर आपको एक फुल साइज कीबोर्ड मिल जाता है, और इस कीबोर्ड माउस के साथ आपको R F two point four gigahertz की वायरलेस कनेक्शन मिल जाता है। ये जो आर एफ वायरलेस कनेक्शन होता है, मतलब रेडियो फ्रीक्वेंसी वायरलेस कनेक्शन है, इसका जो रेंज है वो काफ़ी ज़्यादा होता है, लगभग 10 मीटर के आसपास, और उसके साथ साथ इसमें आपको काफ़ी एक्यूरेसी देखने को मिल जाता है। और इस wireless keyboard mouse combo के साथ आपको डेल की तरफ से 1 ईयर की वारंटी भी मिल जाता है। तो स्पेसिफिकेशन में बस इतना ही था। तो चलिए आप इसे फटाफट Unboxing कर लेते हैं। तो इस wireless keyboard mouse के साथ आपको कुछ पेपर वर्क भी मिल जाता है। एक है क्विक स्टार्ट गाइड और दूसरा है वारंटी एंड सेफ्टी इंफॉर्मेशन, और एक wireless mouse. तो माउस को अगर आप देखेंगे तो आपको सिंपल एक प्लास्टिक की लुक जैसा लगेगा, और माउस की बिल्ड क्वालिटी में ज़्यादा खास कुछ है भी नहीं। अगर माउस की नीचे की तरफ देखेंगे तो आपको ऑन ऑफ बटन और उसके साथ साथ एक बैटरी कंपार्टमेंट देखने को मिल जाता है। और माउस के साथ आपको एक स्क्रॉलिंग की भी मिल जाता है, और ये जो स्क्रॉल की है या स्क्रॉल व्हील है, इसके ऊपर आपको एक रबर की कोटिंग भी मिल जाता है, जिस वजह से आप बहुत ही अच्छे से इसको स्क्रॉल तो कर पाएंगे। और इसका परफॉर्मेंस कैसा होने वाला है वो मैं आपको थोड़े देर में ही बताऊंगा, इसको पूरा सेटअप करके यूज करने के बाद। और बॉक्स में से आपको मिलेगा एक फुल साइज कीबोर्ड। तो गाइज ये जो कीबोर्ड है, इस कीबोर्ड में आपको किसी भी तरह की इंडिकेशन एलईडी देखने को नहीं मिलेगा। इस कीबोर्ड में बस एक ही इंडिकेशन एलईडी है, जो है बैटरी का जो लेवल है वो शो करता है। मतलब आपका बैटरी जब पूरा खत्म होने वाला होगा तब आपको यहाँ पे एक इंडिकेशन देखने को मिल जाएगा।
और इस कीबोर्ड में आपको कई सारे हॉट फंक्शन की भी मिल जाता है, जैसे कि sleep, multimedia, volume, search, mute, play pause, forward button. Keyboard की पीछे की तरफ आपको एडजस्टेबल फोल्डिंग लेग मिल जाता है। इसके अलावा आपको पीछे की तरफ बैटरी कंपार्टमेंट भी देखने को मिल जाएगा। तो ओवरऑल इस कीबोर्ड में आपको slim design and premium build quality देखने को मिल जाता है। और एक 2.4 गीगाहर्ट्ज की आरएफ डोंगल, जिसको आप यूएसबी के थ्रू अपने पीसी के साथ प्लग इन करके इस keyboard mouse को अपने पीसी या लैपटॉप के साथ कनेक्ट कर पाएंगे। इस wireless keyboard mouse combo के साथ आपको दो तरह की तीन बैटरी मिल जाता है। दो ड्यूरासेल की ट्रिपल ए बैटरी जो है कीबोर्ड के लिए और एक ड्यूरासेल की डबल ए बैटरी जो है माउस के लिए। तो चलिए आप फटाफट इन दोनों wireless keyboard mouse को फुल्ली सेटअप कर लेते हैं बैटरी इंस्टॉल करके, और उसके बाद देख लेते हैं इसका परफॉर्मेंस कैसा है। तो गाइस अगर कनेक्टिविटी की बात करें तो इस wireless keyboard mouse combo की जो कनेक्टिविटी है बहुत ही अच्छा है। ये जो छोटा सा नैनो यूएसबी डोंगल है, इसे जैसे ही आप अपने लैपटॉप या डेस्कटॉप पे प्लग इन कर देंगे उसके साथ साथ ही आपका जो wireless keyboard mouse है वो कनेक्ट हो जाता है। अभी देख लेते हैं इसका परफॉर्मेंस कैसा है। तो सबसे पहले देख लेते हैं माउस की परफॉर्मेंस। तो गाइस इस माउस का जो परफॉर्मेंस है वो बहुत ही फास्ट एंड एक्यूरेट है। तो माउस के परफॉर्मेंस के बारे में किसी भी तरह की कोई दिक्कत नहीं है। तो गाइस इस माउस को अगर आप यूज़ करेंगे तो बिल्ड क्वालिटी में, जैसे मैंने कहा था कि इसका बिल्ड क्वालिटी में खास कुछ है नहीं, बट यूज़ करने के बाद अब मुझे लग रहा है कि ये जो माउस है बहुत ही कंफर्टेबल है यूज़ करने के लिए। माउस की बटन के बारे में बात करें तो इस माउस पे आपको right mouse button, left mouse button और स्क्रॉल व्हील, ये तीनों तरह की बटन मिल जाता है। तो ये जो राइट माउस बटन है और जो लेफ्ट माउस बटन है, दोनों से आपको परफेक्ट क्लिक साउंड मिल जाता है। तो बटन के बारे में मेरा किसी भी तरह की कंप्लेन है नहीं। और बीच में जो स्क्रॉल व्हील है, स्क्रॉल व्हील बहुत ही अच्छा है, उसके ऊपर जो रबराइज कोट है इस वजह से आप उसे बहुत ही कंफर्टेबली यूज कर सकते हैं। अब बात करते हैं कीबोर्ड के बारे में। तो ये एक फुल साइज कीबोर्ड है और उसके साथ साथ आपको इस कीबोर्ड के साथ एडजस्टेबल लेग भी मिल जाता है। इस वजह से आप अपने हिसाब से उस लेग को फोल्ड करके या अनफोल्ड करके आप जैसे मर्जी वैसे इस कीबोर्ड को एडजस्ट कर सकते हैं। उसके साथ साथ इस कीबोर्ड की बटन के बारे में बात करें तो गाइस कीबोर्ड का जो बटन है बिल्कुल लैपटॉप बटन के जैसा है। मतलब इस कीबोर्ड के बटन से आपको किसी भी तरह की नॉइज़ नहीं मिलेगा, बहुत ही साइलेंट बटन है। साइलेंट होने के साथ साथ इस कीबोर्ड के सारे बटन बटर स्मूथ है। अगर आप नॉर्मल डेस्कटॉप का जो कीबोर्ड होता है, जो पी एस टू कीबोर्ड है, उसे यूज़ करते हैं, उसके बाद इस कीबोर्ड को यूज़ करेंगे तो आपको थोड़ा सा अनकंफर्टेबल फील हो सकता है, क्योंकि जो पी एस टू कीबोर्ड होता है पुराने ज़माने की, उसमें क्या होता है आपको फिंगर से ज़्यादा प्रेशर देना पड़ता है की को प्रेस करने के लिए। बट इस कीबोर्ड में ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, आप की से हल्का सा टच करेंगे तो आपका जो की है वो प्रेस हो जाएगा। तो ओवरऑल ये जो कीबोर्ड है इसका परफॉर्मेंस बहुत ही अच्छा है और उसके साथ साथ इसका की या बिल्ड क्वालिटी बहुत ही बढ़िया है।
तो गाइज मेरे पास ऑलरेडी तीन चार wireless keyboard mouse combo है, एक है लॉजिटेक की, इसके अलावा और भी काफ़ी सारे wireless keyboard mouse combo है। उसके बाद भी मैंने ये जो डेल का wireless keyboard mouse combo purchase किया है, इसका रीज़न बस यही है कि अभी मेरा वर्क फ्रॉम होम चालू हो चुका है, तो इस वजह से मुझे ऐसा एक wireless keyboard mouse combo चाहिए जिससे मुझे अच्छा खासा बैटरी बैकअप मिल जाए, मतलब एक ड्राई सेल बैटरी से जिससे मैं ज़्यादा से ज़्यादा दिन यूज़ कर सकूँ। तो इस वजह से मैंने ये डेल का जो wireless keyboard mouse combo है इसे परचेस किया है। तो अगर आप भी अभी वर्क फ्रॉम होम कर रहे हैं तो और आपको भी चाहिए ऐसा कुछ अच्छा ऑप्शन, तो ये जो डेल का wireless keyboard mouse combo है इसे आप ट्राई कर सकते हैं। तो गाइज़ आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आएगा। अगर वीडियो पसंद आया तो फटाफट वीडियो को लाइक कर दो और उसके साथ साथ चैनल पे नए हो तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे भी क्लिक कर देना। So bye bye and take care.